ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। क्या औरतों को सच में शालीग्राम की पूजा नहीं करनी चाहिए? आखिर स्त्री और पुरुष में ऐसा कौन है जिसे शालीग्राम की पूजा नहीं करनी चाहिए? पद्म पुराण से जानिए। शास्त्र कहता है जिनके घर में शालीग्राम है उनके घर में कभी यम के दूत निकट नहीं आते। कहते हैं कि जिनके घर में तुलसी होती है उनके घर में कलयुग प्रवेश नहीं करता। शास्त्र में स्पष्ट है कि इस कलयुग में वे लोग बड़े धन्यवाद के प्रतीक हैं जिन सनातनियों के घर में तुलसी है, जिनके गले में तुलसी है, जिनके भोग में रोजाना तुलसी डाली जाती है। शालीग्राम शिला के लिए प्रतिदिन तुलसी अति आवश्यक है। कुछ लोग का कहना ये भी होता है कि औरतें शालीग्राम की पूजा नहीं कर सकती, तो ऐसे कई प्रमाण हैं शास्त्र में इसमें ये वर्णित है कि औरतें शालीग्राम की पूजा अवश्य कर सकती हैं। पद्म पुराण कहती है कि तुलसी की जड़ के पास भगवान शालीग्राम को रखकर वहीं उनकी पूजा करने से वे अति प्रसन्न रहते हैं। पद्म पुराण कहती है कि धरती से लेकर आकाश तक उस व्यक्ति की महिमा अधिक बढ़ जाती है जिसके घर में तुलसी शालीग्राम पूजे जाते हैं। पद्म पुराण कहती है कि इस व्यक्ति ने अपने हाथों से तुलसी के वृक्ष को लगाया है। कलयुग ऐसे लोगों को प्रणाम करता है। कलयुग उस व्यक्ति को स्पर्श तक नहीं कर पाता क्योंकि शालीग्राम साक्षात भगवान विष्णु है। पुराण कहता है कि शालीग्राम भगवान की पूजा में आपको कोई भी मंत्र नहीं आता है तो उनका पंचामृत से स्नान कराते समय हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम हरे राम हरे हरे इस मंत्र के द्वारा आप भगवान का अभिषेक कर दें। और एक महत्वपूर्ण बात कि शालीग्राम भगवान की पूजा में तुलसी को जरूर रखें। भगवान के स्नान से लेकर भोग तक तुलसी जरूर रखें, क्योंकि शिव पुराण की रुद्र संहिता में स्वयं भगवान शिव ने कहा है कि जो शालीग्राम शिला के ऊपर से तुलसी पत्र को दूर करेगा उसे जन्म जन्मांतर तक स्त्री वियोग की प्राप्ति होगी, तथा जो शंख को दूर करके तुलसी पत्र को हटाएगा वह भी भार्याहीन यानी पत्नी के बिना रहेगा और सात जन्मों तक रोगी बने रहेगा। लेकिन जो भी व्यक्ति शालीग्राम और तुलसी और शंख को एकत्र रखकर उनकी रक्षा करता है, उनकी पूजा करता है, वो हरि का प्यारा हो जाता है, यानी भगवान विष्णु का अति प्रिय हो जाता है। पुराण कहता है कि यदि आपके पास रोज तुलसी नहीं उपलब्ध हो पाती है तो आप चांदी या पंचधातु की तुलसी बनवाकर शालीग्राम के पास हमेशा हमेशा के लिए रख सकते हैं, क्योंकि शालीग्राम भगवान के पास तुलसी हर समय होनी चाहिए। पुराण में वर्णित है कि जिनके घर में भगवान शालीग्राम की रोजाना पूजा होती है उनके घर में कभी विद्रोह नहीं होता, बाप बेटे अलग नहीं होते, सास बहू अलग नहीं हो सकते, उस घर में आनंद ही आनंद रहता है जिनके घर में शालीग्राम की पूजा होती है। पता नहीं कौन कहकर चला गया कि माताएं शालीग्राम की पूजा नहीं कर सकती। बस शुद्धि अशुद्धि का ध्यान रखिए। इस बात का प्रमाण है कि मातृ शक्ति भगवान शालीग्राम को पूजने की बिल्कुल अधिकारिणी है। इस बात का प्रमाण है कि माँ भगवती पार्वती माता शालीग्राम भगवान की पूजा करती थी और भगवान शालीग्राम के प्रभाव से उन्होंने भगवान कार्तिकेय, गणेश जी जैसे पुत्रों को प्राप्त किया। भगवान शालीग्राम की पूजा अच्छी संतान प्राप्त करने के लिए बहुत लाभकारी है। पद्म पुराण में वर्णित है कि यदि किसी कारणवश आप कहीं जा रहे हैं और भगवान शालीग्राम की पूजा नहीं कर पाते हैं तो भगवान शालीग्राम को तुलसी के पेड़ की जड़ के पास रख दीजिए। जैसे एक ब्राह्मण नए जनेऊ को पहनता है तो पुराने जनेऊ को उतार देता है, इसी प्रकार से भगवान शालीग्राम को जब नई तुलसी चढ़ाई जाती है तो पुरानी तुलसी उतार दी जाती है।
शिव पुराण में वर्णित है कि जिनके घर में तुलसी शालिग्राम और शंख की पूजा होती है, उनके घर में कभी आग नहीं लगती, उनके घर में त्रिवेणी नदियाँ यानी गंगा, यमुना, सरस्वती बहती हैं। भगवान शालिग्राम उस व्यक्ति से अति प्रसन्न रहते हैं जिनके घर में तुलसी होती है, जो उनको तुलसी चढ़ाता है या फिर उनको तुलसी अर्पित करता है। शालिग्राम की आरती करने से व्यक्ति की सारी अलाय बलाएँ टल जाती हैं, परिवार की सभी सदस्यों की दिन दूनी रात चौगुनी वृद्धि होती है। पुराण कहता है कि जिनके घर में तुलसी पत्र को डालकर भगवान का भोग लगाया जाता है, उनके घर में भगवान सदैव वास करते हैं। भगवान अयोध्या में रहना भूल सकते हैं, पर उस व्यक्ति के यहाँ आना नहीं भूलते जिनके यहाँ नित्य भोग में तुलसी डाली जाती है। हर हर mahadev.